इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं how to read balance sheet of a company किसी भी company या stock का balance sheet कैसे चेक करें यह जो analysis होता है यह आपको help करेगा किसी भी stock में investment करने के लिए क्योंकि को भी stock रहता है उसका price कभी भी बढ़ जाता है कभी भी कम हो जाता है लेकिन आप अच्छे सकर balance sheet के आप analyze करे आपको balance sheet आपको बहुत अच्छे से help करेगा investment करने के लिए इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर आपको मैं एक stock का fundamental analysis करके बताऊंगा और यही same strategy दूसरे stock के लिए भी आप यूज कर सकते हैं fundamental analysis करने के लिए मैं जैसे कि moneycontrol.com यह जो website है moneycontrol.com यह website का मैं यह website का मैं क्यों आप दूसरा website भी यूज कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं नसी इंडिया.com हो गया इसकी वाद में यह investing.com हो गया यह से अभी website भी यूज कर सकते हैं अब मैं आपको बताऊंगे तो चलिए अब मैं आपको moneycontrol के website पर यहाँ पर TCS company के मैं आपको मैं analyze करके बता देता हूं तो यहाँ पर सर्च करिए TCS लिखें जैसे आप यहाँ पर TCS लिखेंगे आपके सामने बहुत सारा company आगे जैसे TCF Tata Consultancy Services इसको आप यहाँ पर क्लिक करिए अब यहाँ पर देख सकते हैं कि Tata Consultancy Services Limited में आपको सभी details मिल जाएंगे जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका भी current price कितना चल रहा है 2279.25 यहाँ पर NSC में चल रहा है 2279.90 यह BSC में बता रहा है यह NSC में बता रहा है इसको आप open, bid price, offer price, previous close, today high low, 52 week high low यह सभी details आप यहाँ सब चेक कर सकते हैं तो इस वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूं कि आपको कैसे balance sheet आपको चेक करना किसी भी company का यहाँ पर बहुत सारे option दिएवे code चाया technical, valuation, corporate, news तो आपको यहाँ क्या करना आपको यहाँ पर financial पर क्लिक करना है ठीक है, financial पर क्लिक करने के बाद पर आपके सामने यह page आएगा ठीक है तो यहाँ पर financial में क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर क्लिक करना यह balance sheet में जैसे आप balance sheet में आपके सामने एक नया टाइब open हो जाएगा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं Tata Consultancy Services Limited का balance sheet यह देख सकते हैं यह last five year का balance sheet है मार्च 2016 का है मार्च 2017 का है 2018 का है 2019 का और यह 2020 का है यहाँ आप आप देख सकते हैं 12 मंत लिखा हुआ है ठीक है अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपको यहाँ पर क्या करना है सबसे पहले तो आपको यहाँ पर balance sheet में क्या क्या चीज़े आते हैं बहुत सारे जैसे equity liabilities हो गया equity share capital हो गया non current liability current liability उसके बाद में यहाँ पर आप asset हो गया इन सभी चीजों के बारे में यहाँ पर मैं discuss करने वाला हूँ ठीक है तो सबसे पहले में आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर yeah equity share capital equity share capital का मतलब होता है यहाँ पर दिर्खालता हूँ share capital holders shareholder capital equity capital contributed capital और paid in capital is the amount invested by a company shareholder for use in the business मतलब कि जो company होती है वह company अपने share को इस्यो करती पबिक में इस्यो करने के बाद में जो भी पैसा जो शेयर कैपिटल जो कैपिटल होता है कैपिटल आता है वो कैपिटल को कंपनी अपने बिद्ध में यूज़ करने के लिए रखती है उसी को हम कैपिटल बोलते हैं शेयर कैपिटल तो अब यहां पर 12 मन्त में देखेंगे तो उसका वैल्यू 197 था फिर 197 फिर यह कम हुआ हो गया है उसके बाद में आप देखेंगे तो फिर अगयन है 375 ठीक है उसके बाद में आप जैसे टोटल शेयर कैपिटल यहां पर 25 सब्सक्राइब देखेंगे तो इस कंपनी में इतने सारे पैसे रिजर्ब करके रखेंगे जैसे देख सकते हैं कि मार्ट 2016 में तो 2016 में 64,000 इतना था फिर 17 में इतना था फिर 18 में 75,000 फिर मार्ट 2019 में आप देखते 78,000 523 है और मार्ट 20 में 23,993 है इतना इन्होंने रिजर्बन सर्प्रस अपने हां पर रखा हुआ है एमर्जेंसी में इसे कुछ भी परपस से यूज कर सके फूचर में तो सबसे पहले फर अगर रिजर्बन सर्प्रस बढ़ रहा है मतलब जिसका रिजर्बन सर्प्रस ज्यादा है तो इसका मतलब यह है कि कंपनी फंडमेंटली स्ट्रॉंग है रिजर्ब बढ़ने का में रिजर्बन होता है कि कंपनी का प्रॉफिट होना क्योंकि जब भी कंपनी को प्रॉफिट होता है तो उसमें से जो net profit में से जो cash बचता है वो आपका reserve and surplus में add हो जाता है हर साल वो आपका जो भी profit होता है वो आपका reserve and surplus में होता है लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका reserve and surplus से कम हो गया है 723,993 ठीक है है अब हम जानेंगे लाइविटीज के बारे में लाइविटीज का मतलब होता है कि कंपनी का दैविट साओं की कंपनी को यहाँ पर pay करना पड़ेगा यहाँ पर दो तरीके के होते हैं एक ही एक है यहां पर जो भी लाइविटी घुटे है उसे डिक सकते हैं और पहले आपके पफ्ता जाता हूं लग-kaं अंडाते हूं लॉंसमय पहुतम होता पहीन लेकिन इसको छर्व एंडेव्ट होगा वह बहुत ज़्यादा होगा वह प्रॉफिट को अठेक्ट करता है। जेकर यहां पर देख सकते हैं जैसा कि long term borrowing हमसा कम होना चाहिए अगर long term borrowing कम है तो company profit में यहां पर देख सकते हैं कि long term borrowing में इनका कुछ भी नहीं है पहले देख सकते हैं कि 50 था 50 फिर यहां पर 44 यहां पर 39 है यहां पर देखेंगे तो कोई भी लॉंग टर्म नहीं है अभी यह बहुत अच्छा है उसके बाद में आपका बताता हूं इसका मतलब कंपनी को टैक्स पे करना है लेकिन अभी तक इस साल कोई भी टैक्स पे नहीं किया है अब जैसे यहां 366 हो गया यह जितना चीज़ दिखा रहा है यह कलोर में दिखा रहा है ठीक है तो लाइविटीज है अभी इस कंपनी का बहुत ज्यादा है 6234 जो की कंपनी के ले अच्छा नहीं है यह बहुत ज्यादा है यह बल्कि यह कम होना चाहिए था अब मैं आपका बता दून लॉंग टर्म प्रोविजन इसका मतलब कंपनी कुछ पैसा रिजर्व करके रखी है फीचर के लिए अगर कोई अमर्देंशी आ गया या फिर कोई अक्सिडेंट हो गया फाइर अधर स्मॉल एक्सपेंसेज ठीक है तो यहां पर भी आप देखते हैं लॉंग टर्म प्रोविजन में भी आपके कुछ नहीं है यह भी जीरो है तब देखते हैं करेंट लाइविटीज हो गया कंपनी का 6581-1701-1132-1035-1095 लास्ट फाइवियर का है यह तब मैं आपको बता दून करेंट लाइविटीज के बारे में यहां पर आपको जो भी लाइविटी होते हैं उसे one year की अंडर पी करना होता है सब से पहले सौ तर्म बोरिंग बता दूंग आपको मतलब ऐसे डैप्ट जिसका पेमेंट आपको वन यह की अंडर करना होता है यह होगया सौटर्टम बोरिंग यहां पर देख सक गूट बीजन शप्लाइश और माटेरियल यह सब प्रॉटोम डट है है किसी भी कंपनी का अब उसके बाद में आपके बता दूं अगर करेंट लाइविटीज कि अगर करेंड लाइविटीज वाइविटीज होते है उसे वन यह को अंदर में न होता है लास्ट में आता है short term provision, short term provision आता है यह भी same long term provision जैसे ही है लेकिन यहाँ पर जो emergency fund होते हैं उनका payment short term मतलब 1 year के अंदर करना होता है, short term provision में जो भी payment करना होता है लेकिन अभी इनका कितना current liabilities है मान के चलिए 235 है तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि total current liabilities है company का 240026 अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर इतना है आप जैसे कि देख सकते 104975 है यह भी धीरे देखेंगे तो एवरी यह बढ़ रहा है अब मैं आपका बता देता हूं asset अब हम discuss करेंगे what is asset asset का मतलब होता है company का office equipment हो गया vehicle हो गया furniture हो गया machine हो गया land यह सब asset होते हैं अब इसमें दो चीजें आते हैं एक non current asset और current asset होता है non current asset का मतलब है कि company के पाफ जो भी asset more than one year के लिए रहते हैं मतलब one year के लिए रहते हैं रहने वाले हैं वो long term asset में आते हैं इसमें सबसे पहले आता है tangible asset इसमें include होते हैं जैसे की cash inventory vehicle equipment building and investment जो भी physical है वो सभी क्या tangible में आते है tangible asset में अब मैं आपको बतादू in tangible asset क्या होता है इं tangible asset का मतलब हो asset जो की do not exit in physical form and include things जैसे की account receivable prepaid expenses और patience goodwill यह सब ही क्या है कि आपका intangible asset में आते हैं इसके बाद आता है capital work in progress इसका मतलब है कि company का capital को use किया गया है किसी product के development में या फिर construction में लेकिन काम अभी चल रहा है मतलब कि यहां पर काम अभी चल रहा है काम अभी work in progress में है तो इसका capital वहां पर यूज किया गया है ठीक है तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि इसका capital work in progress 16 में इतना था 17 18 19 और 20 में कितना भी 781 है ठीक है अधर asset में मतलब और जो भी कुछ छोटे मोटे asset होते हैं वह आते हैं अधर asset में पर यहां पर आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल जीरो है यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर fixed asset कितना है यहां पर total आपको दिया हुए पर देख सकते हैं कि कितना था 16 में 17 में 18 में 19 में 20 में 16903 है अब मैं आपका बताता हूं non-current investment यह जो investment होता है वो long term होता है जो भी investment का return होता है इसमें से हम within one year के under convert नहीं कर सकते हैं यहां पर जैसे की property हो गया plant हो गया equipment हो गया है इसमें जो भी investment होता है जो भी return होता है इसको हम one year के under convert नहीं कर सब्सक्याण कि यह long term के लिए होता है इसमें उसके बाद में होता है जैसे की deferred tax assets होता है deferred tax asset में जो भी except होता है उसका tax pay करना हुआ जो pay करना है वह आता deferred tax asset के अबर पर फिर होता है जैसे कि long term loans and advances long term loans and advances का मतलब हो जैसे कि company ने किसी को advance में पैसा दिया है यह फिर आप समझ लीजिए company ने किसी को long term loan दिया है तो company को उस loan और advances का interest मिलता है यहां पर long term loan and advances में company किसी को loan वन दिया है तो यहां पर इसको इसमें इंटरेस्स मिलता है अब इसके बाद में आता है अधर इंटर्ण उसे उसे हम अधर करेंट असे इस में ढाल दिया जाता है तब यहां पर टोर्ट सिRO ост मू नॉन करेंट एसे अधर कर दो इतना है घीक है तब यहां पर कंपपनी कि अगर टोटल नॉन करेंट अंठ ज्यादा है तो कंपनी के लिला अच्छा है मतलब कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है अब यहां पर देख सकते हैं कंपनी का टोटल नॉन करेंट अच्छा है अब यहां पर हम डिसक्स करेंगे करेंट असेट के बारे में के क possibility को कुछ रिटर्न देने वाले हैं मतलब कि प्राफिट इंटर्स्ट कुछ भी यहां करेंट इंट्रस्ट को मिलेग इए अब सबसे पहले करेंट में कंपनी में कहीं invest क्या है वह व pineapple के लिए हैं तो रिटाड यहां पर यहां पर कंपनी में जैसे करेंट investment किया हुआ है जैसे आप यहां देशकते हैं 25686 का current investment किया है तो यहां पर जो भी investment किया है उसका short term के investment कर कमपणी को कुछ profit रिटर्न मिले गाए यहां पर इसके बाद inventory इसका मतलब कमपनी का जो भी product है के लिए रखा हुआ है लेकिन वह अभी सेल नहीं हुआ है वह company के पास जो भी stock रखा है वह रखा ही हुआ है तो इसके बाद cash and cash equivalent का मतलब होता है कमपनी के पास कुछ cash रखे हुए हैं cash equipment के लिए cash equipment बोले तो जैसे की कुछी machine हो गया या कुछ समान खेर दे नहीं है उन सभी चीजों छोटे मोटे चीजों के लिए company पास अलग से पैसे रखे हुए हुए है कि उसमें चाकी पर्टेस कर सके उसके बाद short term loan and advances आता है कि कंपनी ने किसी दिसरे कमपणी को मतलब short term loan दिया हुए है कि company को short term loan दिया हुए है उसका company को क्या है कि short term के अंदर में उसको company वाले को पैसा भी वापीस मिलेगा उन्हों पैसा दिया तो पलस हैं उसको interest भी मिलेगा लाईस्ट में आता है जैसे अधर करेंट pernah करेंट एसेट में जो भी ऐसे चलते मुज़ाता अशिल्डेंट के अंदर परे आता है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर टोटल करेंट दिखा रहा है 79194 आप प्लाट 5 एर के दिखेगा यह सब बढ़ जा रहा है ठीक है अभी यहां पर है 79194 है यहां पर टोटल असेट देख सकते हैं 104975 है 2015 में 00417 था फिर 89 हुआ फिर 91 हुआ फिर 99 हुआ फिर 104975 तो मत्तब यह कंपणी के लिए अच्छा है कि कंपणी का टोटल आसेट हो बहुत जारा है ठीक है तो बैलन्सीट में आप कभी भी आप चेक करेंगे तो लाक्ट 5 एर के चेक करिएगा तो यहां पर सबसे पहले तो आ में कितना कहीं तो लोन देलिा कितना का लॉन लिया है long-term provision कितना है कि बैलन्स ऴीट का काम क्या होता है यहां पर आपको जो टोटल अब यहां पर क्या है टोटल अशेट आपका क्या है 104975 और यहां पर आप देख सकते हैं लाइविटीज क्या 104975 यह दोनों मैस कर रहा है यहां ठीक है कि मुझे आशा करता हूं कि आपको यह जी समझ में आगया होगा कि किसी भी कंपनी के बैलन्स इट को आप कैसे चेक करें ठीक है तो मैं आपको यहीं सजेट करूंगा कि आप अगर लॉंग टर्म इन्वेस्ट कर रहे हैं किसी भी स्टॉक में तो आप अच्छे से कि भी किसी स्टॉक के बैलन्स इट को चेक करें इन्वेस्मेंट करने से पहले तो इस वीडियो बस इत्ता ही थैंक यू